इस वीडियो में हम लोग class 7 हिंदी का chapter 5 सॉल्व करने वाले हैं, जिसका नाम है veer kunwar singh. तो इस वीडियो में हम लोग इस चैप्टर का A to Z question answer solve करेंगे। तो आप सब बोल रहे थे कि class 7 हिंदी का chapter 5 लाया जाए, तो chapter 5 लेके हाजिर है। तो देख सकते हैं यहाँ पर ये सब यहाँ पर कितना गंदा है, ये यहाँ इससे तो पढ़ाई हो नहीं पाएगा। तो आप सबके लिए पीडीएफ बनाया है स्पेशल। तो इतना करते हैं तो आप सब वीडियो को लाइक भी नहीं करते हैं, तो वीडियो को लाइक कीजिए और अपने फ्रेंड्स में वीडियो को शेयर कीजिए। तो ये रहा पीडीएफ। तो देखिए पहला सवाल है पाठ से veer kunwar singh से संबंधित किसी एक प्रसंग, प्रसंग यानी घटना का उल्लेख कीजिए जो आपको अविश्वसनीय लगता है, यानी उस पर विश्वास नहीं हो रहा कि कैसे ये हो गया, तो अविश्वसनीय लगता है, ठीक है। तो हमको तो ये चीज़ अविश्वसनीय लगता है, ये चीज़, ठीक है। आपको कौन सा अवि-, अविश्वसनीय चीज़ लगा इस चैप्टर में, आप सब पढ़े तो, तो आप सब बताइएगा। अगर नहीं पढ़े हैं चैप्टर तो किताब से पढ़ लीजिएगा और बताइएगा कमेंट बॉक्स में कि आपको कौन सा अविश्वसनीय लगा। अविश्वसनीय मतलब पता है ना कि आपको विश्वास नहीं हो रहा है कि ये घटना कैसे हो गया, ऐसा हो सकता है कि नहीं हो सकता है, ठीक है। तो उत्तर लिखेंगे, एक बार veer kunwar singh नाव से गंगा नदी को पार कर रहे थे, ठीक है, पार कर रहे थे। उस वक्त युद्ध चल रहा था, ठीक है ना, अंग्रे-, अंग्रेज और उनके बीच में, उनकी सेना के बीच में। अचानक अंग्रेजों की गोली उनके दाहिने हाथ में लगे, ठीक है। उन्होंने अपनी ही तलवार से उस हाथ को काटकर गंगा मैया को भेंट चढ़ा दे, ठीक है, तुरंत काट दिए, नहीं तो जहर क्या होगा, पूरे शरीर में फैल जाएगा, उनका मृत्यु हो जाएगा, इसलिए हाथ को काट दिए। टू देखिए, veer kunwar singh के जीवन से जुड़े कुछ घटनाक्रम तिथियों के साथ स्तंभ क और स्तंभ ख में दिए गए हैं, सही सही उनका मिलान कीजिए। तो इधर घटना दिया गया और इधर तिथि दिया गया, तो आपको मिलान करना है सही सही। तो चलिए बताते हैं कैसे होगा। तो देखिए, veer kunwar singh द्वारा स्वाधीनता की विजय पताका फहराना, पताका यानी क्या, झंडा। तो कब फहराए थे? सत्ताईस अप्रैल, अ, सत्ताईस अप्रैल, तेईस अप्रैल अठारह सौ अंठावन को। टू है दानापुर सैनिक छावनी की सैनिक टुकड़ी द्वारा विद्रोह। तो दानापुर सैनिक छावनी में सैनिकों के द्वारा विद्रोह कब हुआ था? 25 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को, ठीक है। अठारह सौ सत्तावन का युद्ध है ना, ये पढ़ना है, हिस्ट्री में भी पढ़ना है, क्लास 8 में पढ़ना है। veer kunwar singh की मृत्यु कब हुई थी? 26 अप्रैल अठारह सौ अंठावन को, ठीक है। फोर है अंग्रेजी फौज द्वारा जगदीशपुर पर का अधिकार, तो कब अधिकार कर लिया? 13 अगस्त अठारह सौ सत्तावन को। और आरा पर विजय तो 27 जुलाई अठारह सौ सत्तावन को ये हुआ था। तो ये आप याद कर लीजिएगा डेट के साथ, ताकि एग्जाम में आए तो आप सब लिख सकें। नेक्स्ट है क्वेश्चन, इसको चेंज कर देते हैं। थ्री है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर एक वाक्य में दीजिए, एक वाक्य में। तो क्या है, वीर कुंवर सिंह का जन्म कहाँ हुआ था? तो उत्तर लिखेंगे, वीर कुंवर सिंह का जन्म भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव में हुआ था। ठीक है, भोजपुर जिले के जगदीशपुर गांव में हुआ था। भोजपुर जिला को ना आरा जिला भी कहते कहते हैं, ठीक है, आरा जिला भी। खा उनके माता पिता का नाम क्या था? तो देखिए यहाँ उनके लिखा हुआ है ना, तो यहाँ पर इनके लिखा गया, तो यहाँ भी उनके लिख दीजिएगा। तो उनके पिता का नाम साहबजादा सिंह तथा माता का नाम पंचरतन कुंवर था। ठीक है, तो ये माता जी की तरफ से कुंवर आ गया और पिताजी की तरफ से सिंह आ गया, तो उनका नाम पड़ गया veer kunwar singh. ग है, ब्रिटिश झंडे को किस नाम से जाना जाता है? ठीक है, तो उत्तर लिखेंगे ब्रिटिश झंडे को यूनियन जैक, यूनियन जैक के नाम से जाना जाता है। किस नाम से? यूनियन जैक। क है, वीर कुंवर सिंह ने अपनी रियासत की जिम्मेवारी कब संभाली? तो कब संभाली? अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में। खाली अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी नहीं लिखना है, वाक्य बना के लिखना है। तो उत्तर लिखेंगे, वीर कुंवर सिंह ने अपनी रियासत की जिम्मेदारी अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में संभाले। अंग है, कुंवर सिंह को किस क्षेत्र में ज्यादा रुचि थी? ठीक है, तो बचपन से ही ना उनको घुड़सवारी, तलवारबाजी ये सब में रुचि था। तो उत्तर लिखेंगे, कुंवर सिंह को घुड़सवारी, तलवारबाजी तथा कुश्ती लड़ने में ज्यादा रुचि थे। ठीक है, ज्यादा। आगे है, आगे पढ़ेंगे पाठ से आगे। तो क्वेश्चन है, वीर कुंवर सिंह के किस कार्य से आप ज्यादा प्रभावित हैं और क्यों? तो उत्तर लिखेंगे, वीर कुंवर सिंह ने स्वयं अपना हाथ काटकर गंगा मैया को अर्पित कर दिया था। जब अंग्रेजों से लड़ाई हुआ था, अंग्रेज का आ, गोली मारा तो उनका हाथ में लग गया था। तो इनके साहसपूर्ण कार्य से मैं ज़्यादा प्रभावित हूँ, क्योंकि इस प्रकार का कार्य ना मातृभूमि के लिए कोई महान व्यक्ति ही कर सकता है, नॉर्मल व्यक्ति की बात नहीं है। नहीं तो वो और उनके जगह कोई और होता तो हो सकता है कि वो भाग जाता, ठीक है, डर जाता, लेकिन नहीं, उन्होंने वो हाथ काट लें। टू है, अठारह सत्तावन की क्रांति के समय कुंवर सिंह की जगह आप होते तो क्या करते हैं? तो मैं होता तो क्या करता? तो उत्तर लिखेंगे, अठारह सत्तावन की क्रांति के समय कुंवर सिंह की जगह मैं होता तो मैं भी मातृभूमि के लिए अपना सर्वस्व, सर्वस्व यानी क्या, सब कुछ अर्पित कर गुलामी की जंजीर तोड़ने का हर संभव प्रयास करता। क्योंकि हम सब गुलाम थे तो फ्रीडम नहीं था, जो चाहते थे वो नहीं कर सकते थे। तो ऐसा जिंदगी किसी को है ना नसीब नहीं हो। तो कुंवर सिंह की जगह होते तो, तो हम सब भी क्या करते हैं, तो मैं मातृभूमि के लिए क्या करता, लड़ता, जितना प्रयास हो सकता था उतना प्रयास करता। थ्री है, तीस अप्रैल को बिहारवासी किस दिवस के रूप में मनाते हैं? किस दिवस के रूप में मनाते हैं? तो देखिए उत्तर लिखेंगे, तेईस अप्रैल को बिहारवासी विजय दिवस के रूप में मनाते हैं। ठीक है, विजय दिवस के रूप में।
आगे है फोर, veer kunwar singh एक योद्धा ही नहीं बल्कि एक कुशल नेतृत्वकर्ता भी थे। जैसे सेना में एक हेड होता है ना, सेना नायक जिसको बोलते हैं, सेनापति, तो वो नेतृत्व करता है सेना का, तो मेन लीडर होता है। वो हार जाएगा तो सेना भी हार जाएगी। इस कथन के संबंध में अपना विचार व्यक्त कीजिए। तो veer kunwar singh एक कुशल नेतृत्वकर्ता भी थे, जिसके संबंध में अपना विचार देना है। तो उत्तर लिखेंगे, कुंवर सिंह एक कुशल योद्धा थे, इसलिए विभिन्न रियासत के राजा एवं सैनिकों ने उनकी इनकी अगुवाई में अंग्रेजों के विरुद्ध लोहा लिया था, यानी अंग्रेजों के विरुद्ध लड़े थे। तो उनके पास बहुत बड़ी सेना थी अंग्रेजों के पास, और बम बारूद गोला ये सब थे। तो ये इन सभी को एकजुट करना बहुत जरूरी था। विभिन्न रियासत के राजाओं को एकजुट करना जरूरी था, तो कोई रहना चाहिए ना जो सबको लेके आगे बढ़ सके, तो नेतृत्व करने की क्षमता इनमें था। साथ ही इनके कुशल नेतृत्व के कारण ही उत्तर भारत के अनेक राजा संगठित हुए थे। ठीक है, तो ये समझाते थे तो समझ जाते थे, और उनकी क्वालिटी से तो बाकी राजा परिचित थे। इनके युद्ध कौशल एवं रणनीति से अंग्रेजों के होश उड़ गए थे। ठीक है, आ, तो ये पूरा स्ट्रैटेजी रणनीति बनाते थे कि कैसे आक्रमण करना है, कैसे अंग्रेजों को हराना है। फाइव है, कुंवर सिंह के जीवन का कोई अंश क्या आपके जीवन से मेल खाता है, उल्लेख कीजिए तथा अपने मित्रों को बताइए। तो आप अपने मित्रों को बताइएगा। तो देखिए उत्तर लिखे गया है कि कुंवर veer kunwar singh अभी पढ़े हैं कि वह कुशल नेतृत्व करता था, ठीक ना, लीड करते थे। तो उत्तर लिखे, मैं भी कुशल नेतृत्व करता हूँ, अपने क्लास या स्कूल में कोई कार्यक्रम होता है तो मैं उसका नेतृत्व करता हूँ। ठीक है, अक्सर तो आप भी करते होंगे तो आप ये लिख दीजिएगा। अब पढ़ने वाले हैं व्याकरण। ठीक है, इन शब्दों के मानक उच्चारण कीजिए, मानक उच्चारण करना है। ठीक है, तो ये तो इजी है। पहला है कुंवर, जगदीशपुर, अविश्वसनीय, आजमगढ़, रणनीति, वीर प्रसविनी, स्वतंत्रता, अवशेष, फाल्गुन, प्रसिद्ध, शौर्य। तो ये आप उच्चारण कीजिएगा। ठीक है, आगे है निम्नलिखित शब्दों के परिभाषी लिखिए। परिभाषी शब्द तो देखिए, रियासत को राज्य भी बोलते हैं, झंडा को पताका भी बोलते हैं। ठीक है, आगे है भूमि, भूमि को तो जमीन भी बोलते हैं। स्वतंत्र, स्वतंत्र यानी आजाद, आजाद भी बोलते हैं। प्रतीक्षा यानी इंतजार। संकल्प यानी निश्चय, कहते हैं ना कि संकल्प लो कि ये तुम आ, नहीं करोगे या फिर ये तुम करोगे, कोई नहीं गलत चीज़ है तो नहीं करोगे, सही चीज़ है तो करोगे। इस प्रकार से पूरा चैप्टर समाप्त होता है। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। आपसे रिक्वेस्ट कर रहे थे कि वीडियो लाया जाए chapter 5 का, तो ले लिया है, तो वीडियो को आप लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching.